नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, एमए उत्तरार्ध छठे प्रश्न पत्र की इस ऑनलाइन कक्षा में आपका स्वागत है। हम कबीर को पढ़ रहे हैं। कबीर के जो हमारे पाठ्यक्रम में सम्मिलित पुस्तक है कबीर वाणी पीयूष, उसके अंतर्गत संकलित सुमिरन को अंग के हमने जो है वो सत्रह दोहे देखे थे। आज हम दोहा संख्या अठारह से देखेंगे। सुमिरन को अंग में कबीर जो है वो बार बार जीव से या मन से या मानव से यही जो है वो आग्रह कर रहे हैं या उसे बार बार चेतना प्रदान कर रहे हैं, उसे जगा रहे हैं कि समय रहते जो है वो प्रभु का सुमिरन कर लेना चाहिए। यदि समय रहते आप उनका सुमिरन नहीं कर रहे हैं, उन्हें याद नहीं कर रहे हैं या अपना सर्वस्व जो है वो उनके चरणों में समर्पित नहीं कर रहे हैं, तो यह जीवन जो है वो सफल नहीं हो पाएगा और जन्म और मरण के बंधन से मुक्ति जो कि हर आत्मा का अंतिम लक्ष्य है वो किसी भी स्थिति में प्राप्त नहीं हो पाएगी। इसी संदर्भ में देखिए कबीर आगे भी क्या कह रहे हैं। कबीर कह रहे हैं, कबीर प्रेम न चाशिया चशी न लिया साव, सूने घर का पाहुना जीव आया त्यों चाव। अब देखिए संत कबीर कहते हैं कबीर प्रेम न चाशिया। संत कबीर कह रहे हैं कि जिसने इस सुमिरन रूपी प्रेम को चखा ही नहीं, चाशिया मतलब चखा ही नहीं, चखी न लिया साहब, और चखने के बाद भी उसका स्वाद नहीं लिया। देखिए यहाँ सुमिरन का महत्व जो है वो कबीर स्पष्ट कर रहे हैं कि न केवल प्रेम रूपी सुमिरन को करना बल्कि उसे इस तरह से करना कि प्रभु जो है वो हमारी तरफ रिझ सके, आकर्षित हो सके, तो वह सुमिरन काम का है, अन्यथा वह सुमिरन किसी काम का नहीं है। तो कबीर कह रहे हैं कि कबीर प्रेम न चाशिया, कि जिसने प्रेम सुमिरन का प्रेम जो है वो चखा ही नहीं, प्रभु के जो है वो भक्ति का प्रेम चखा ही नहीं और चक्कर उसका स्वाद लिया ही नहीं, उसकी स्थिति तो किसके जैसी है, सूने घर का पाहुना जीव आया त्यों चाव। ठीक है ना, यहाँ पर देखिए दृष्टांत अलंकार काम कर रहा है, उदाहरण देकर कबीर समझा रहे हैं कि उसकी स्थिति तो ठीक उसी तरह से है कि जैसे कोई मेहमान किसी घर में आए और उसकी मेहमान नवाजी करने वाला, उसका स्वागत करने वाला वहाँ पर कोई नहीं हो, वो जैसे आए वैसे का वैसे ही वापस चला जाए। तो इस जीवन में मानव का आना भी उसी तरह से है, यदि वह भगवान श्री राम की भक्ति का रस जो है वो चखता नहीं है और चखकर उसका आनंद जो है वो लेता नहीं है। आगे हम देखें दोहा संख्या उन्नीस में जो है वो संत कबीर क्या कह रहे हैं, पहले बुरा कमाई करी बांधी विष की पोट, कोटि कर्म फिल पलक में जब आया हरि की ओट। अब देखिए प्रभु या ईश्वर या परमपिता परमेश्वर का जो स्वभाव है वह हमेशा इस तरह का रहता है कि भक्त जो है या उनका साधक जो है या एक मानव होने के नाते जो है वो मानव कितनी ही जीवन में त्रुटियाँ कर ले, गलतियाँ कर ले, लेकिन जब वह सच्चे पश्चाताप के साथ, अपने पाप बोध की भावना के साथ ईश्वर की शरण में आता है तो ईश्वर उसे माफ़ कर देते हैं, क्षमा कर देते हैं और उसके सारे जो है वो पाप के बंधनों को, उसके बुरे कर्मों के बंधनों को काट देते हैं, उसे मुक्ति जो है वो प्रदान कर देते हैं। लेकिन उसकी शर्त यही है कि उसे सच्चे पश्चाताप के साथ जो है वो अपना सर्वस्व प्रभु के चरणों में समर्पित करना पड़ता है। तो देखिए यहाँ कबीर क्या कह रहे हैं, पहले बुरा कमाई करी कि हे मानव, पहले तो तूने बुरी कमाई की, बुरे कर्म किए, बांधी विष की पोट। विष की पोट का मतलब बांधने का मतलब जो है वो बुरे कर्मों को इकट्ठा करना, बुरे कर्मों की पोटली बाँध लेना। कोटि कर्म फिल पलक में, फिल करना मतलब दूर कर देना, समाप्त कर देना, ढकेल देना, दूर कर देना। जब आया हरि की ओट, तूने लाख जो है वो बुरे कर्म किए या करोड़ों बुरे कर्म किए, लेकिन हे मानव, अगर तुम सच्चे समर्पण के साथ, सच्चे सुमिरन के साथ या सच्चे मन के साथ प्रभु की ओट, ओट में आना मतलब सहारे में आ जाना, शरण में आ जाना, अगर आते हो तो प्रभु तुम्हारे सारे पापों को, बुरे कर्मों को क्षमा कर देंगे और तुम्हारा जीवन जो है वो सफल हो जाएगा। यहाँ पर जो है वो कबीर ने परमपिता परमेश्वर की जो दयालु प्रवृत्ति है, जिसके लिए उन्हें दया, दया के सागर, ठीक है ना, दया सिंधु या दया निधि या दीनानाथ कहा जाता है, उसकी विशेषता को यहाँ पर कबीर ने प्रकट किया है कि मानव चाहे जो है वो कितने बुरे कर्म कर ले, लेकिन, लेकिन वह जो है वो यदि अपना समर्पण प्रभु के चरणों में कर देता है तो निश्चित रूप से उसकी मुक्ति जो है वह हो जाती है। आगे देखिए, इसी तरह के प्रसंग में कबीर अपना अगला दोहा जो है वो कह रहे हैं, कोटि क्रम पेले पर फलक में जे रंचक आवे नाव, अनेक जुग जो पुण्य करे नहीं राम बिन ठाऊ। अब देखिए यहाँ पर कबीर बड़ी जो है वो संदर्भित और जो है वो महत्वपूर्ण बात बता रहे हैं कि ये जो संसार में लोग दान पुण्य करने का, भलाई करने का, लोगों का भला करने का जो कार्य करते हैं, यह भी कब सार्थक है, इसके बारे में कवि जो है वो देखिए कबीर यहाँ पर जो है वह संकेत कर रहे हैं। कबीर कह रहे हैं, कोटि कर्म पेले फलक में जो रंचक आवे नाम। संत कबीर कहते हैं कि जितने भी बुरे कर्म है मानव तूने किए हैं वह क्षण भर में दूर हो जाएँगे यदि तू रंचक मतलब थोड़ा सा भी जो है वो प्रभु श्री राम के पास आता है तो तेरे ये जो करोड़ों जो बुरे कर्म हैं वह क्षण भर में ही समाप्त हो जाएँगे। और अनेक जुग जो पुण्य करे, तुम कबीर आगे कहते हैं कि हे मानव, तू चाहे अनेक युगों तक पुण्य करता रहे, अनेक युगों तक तू जो है वो दान पुण्य का कार्य चाहे करता रहे, नहीं राम बिन ठाऊ, लेकिन जब तक तुम प्रभु श्री राम का नाम नहीं लोगे तब तक तुम्हारे जीवन को कोई भी ठिकाना मिलने वाला नहीं है। तो यहाँ पर कबीर कह रहे हैं कि चाहे बुरे कर्मों से बचने के लिए आप कई जन्मों तक जो है वह कर्म, ये पुण्य का कर्म करते रहें, लेकिन फिर भी आपकी मुक्ति संभव नहीं है। हे मन, हे जीव या हे मनुष्य, तेरी मुक्ति तभी संभव है जब तुम किसके नाम का सुमिरन करोगे? जब तुम तन और मन से सच्चे समर्पण से प्रभु श्री राम के नाम का सुमिरन करोगे, तभी जो है वो इस जीवन से मुक्ति संभव है, अन्यथा इस जीवन से मुक्ति जो है वह संभव नहीं है। आगे देखें दोहा संख्या 21 में संत कबीर क्या कह रहे हैं। जिही हरि जैसा जानिया तिनको तैसा लाभ, ओसो प्यास न भाजई जब लगी धसे न आब। अब देखिए यहाँ पर जो है वो अब संदर्भित अर्थ के साथ ही कबीर जो है वो अपनी बात रख रहे हैं। यहाँ पर कबीर जो है वो ये बात समझाना चाह रहे हैं कि वो कुछ ऐसी भावना तुलसीदास ने भी कही है जिसकी भावना जैसी रहती है, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, जी हरि जैसा जानिया तिनको तैसा लाभ। जो व्यक्ति प्रभु को जिस तरह से जानता है, समझता है, उसको वैसा ही लाभ जो है वो प्राप्त होता है। यदि वह प्रभु को कमतर समझेगा, सामान्य रूप से समझेगा, सामान्य रूप से याद करेगा, तो उसको सामान्य लाभ मिलेगा। यदि वह प्रभु की महिमा की, परमपिता परमेश्वर की दया की गहराई को समझेगा, उसकी जो है वो उसकी उसको बड़े व्यापक रूप से समझने का प्रयत्न करेगा, तो उसे लाभ भी उसी तरह का मिलेगा। तो यहाँ पर जो है वो संत कबीर देखिए कह रहे हैं कि जो व्यक्ति प्रभु को जैसा जानता है उसको वैसा ही लाभ प्राप्त होता है। ओ सो प्यास न भाजई, तो हमें क्या करना चाहिए? हमें प्रभु को सच्चे रूप से समझने का प्रयत्न करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ओ सो प्यास न भाजई जब लगी धसे न आब, कि जब प्यास लगती है मानव को तो वह प्यास जो है वह पानी पीने से ही शांत होती है, वह ओस की बूंदें छाटने से चाटने से शांत जो है वो नहीं होती। तो यदि हम भी प्रभु को ओस की बूंदों की तरह देखेंगे तो हमें वैसा ही लाभ मिलेगा। तो हमें प्रभु को ओस की बूंदों की तरह नहीं देखना है, उसे प्यास बुझाने वाले समंदर की तरह देखना है, सागर की तरह देखना है, तब कहीं जाकर हमें जो है वो उनकी अनुकंपा या उनका जो है वो उनकी कृपा जो है वो प्राप्त हो पाएगी। आगे देखिए दोहा संख्या 22। राम प्यारा छांडी करी करे न आन का जाप, वेश्या केरा पूत जो कहे कौन सो बाप। अब देखिए यहाँ कबीर कुछ थोड़ी उग्र भावना के साथ उन लोगों की तरफ संकेत कर रहे हैं कि जो लोग जो है प्रभु श्री राम के नाम का सुमिरन नहीं करते हैं, निर्गुण ब्रह्म, निराकार ब्रह्म या निराकार ईश्वर का सुमिरन नहीं करते हैं और इधर उधर जो है वो दूसरे देवों के जो है वो उसमें वह पड़े रहते हैं। तो देखो उसकी तरफ संकेत करते हुए कबीर क्या कह रहे हैं, राम प्यारा छांडी करी छांडी करी करे आन का जाप, वेश्या केरा पूत जो कहे कौन सो बाप। कबीर कहते हैं कि जो व्यक्ति प्रभु श्री राम के नाम को छोड़कर दूसरे देवी देवताओं के नाम को लेता है, उसकी स्थिति कैसी है? उसकी स्थिति वेश्या के पुत्र के जैसी है, जिसे यह पता नहीं होता कि उसका पिता कौन है। यहाँ पर कबीर की भावना को हम थोड़ा और स्पष्ट करते हैं। कबीर यहाँ पर ये नहीं कहना चाह रहे हैं कि आप दूसरे देवी देवताओं को सुमिरन न करें या आप जो मैं कह रहा हूँ वही स्वीकार करें। यहाँ पर कहने का तात्पर्य यह है कि आप मार्ग जो है वह सटीक पकड़े, इधर उधर डोलने से तो आपका मन जो है वो भटक जाएगा, किसी एक मार्ग पर नहीं रम पाएगा, नहीं जा पाएगा। इसलिए यदि आप एक मार्ग पकड़ेंगे तो ही आपको प्रभु के दर्शन हो पाएंगे, जीवन से मुक्ति हो पाएगी, अन्यथा नहीं हो पाएगी। इस भावना से प्रेरित होकर कबीर यह बात जो है वो कर रहे हैं। आगे देखिए दोहा संख्या तेईस, कबीर आपन राम कही औरन राम कही, जिही मुख राम न उचरे तिही मुख फेरी कही। अब देखिए ये बार बार, यह भी सुमिरन का ही हिस्सा है कि कबीर एक ही चीज जो है वो बार बार हमारे सामने लेकर आ रहे हैं। बड़ी सरल भाषा में जो है वो कबीर कह रहे हैं, कबीर आपन है अपने जीव को समझाते हुए, मन को समझाते हुए कह रहे हैं कि हे मन, तो बार बार राम कहे और राम कहे, और दूसरों के मुख से भी राम कहलवाने की कोशिश कर, जी मुख राम न उचरे। संसार में ऐसे लोग भी बहुत है जो दुष्ट है, जिनके मुख से राम का नाम नहीं निकलता, तिही मुख फेरी काई। तो हे मन, हे मानव, तुम बार बार प्रयत्न करके उनके मुख से प्रभु, प्रभु श्री राम का नाम बुलवाने का प्रयत्न जो है वो करो, तभी जो है वो मुक्ति हो पाएगी, तभी यह जीवन सफल हो पाएगा। आगे देखिए दोहा संख्या चौबीस में कबीर क्या कह रहे हैं, जैसे माया मन रमे यों जे राम रमाई, तो तारा मंडल बेदी के जहाँ के सो तह जाई। हमने पहले भी यह स्पष्ट किया था कि सुमिरन की इतनी गहराई क्यों आवश्यक है या इतनी तल्लीनता के साथ सुमिरन क्यों किया जाना चाहिए। तो कबीर का यह कहना है कि सुमिरन जब आपका बड़ा आर्त होगा, दुख से भरा हुआ होगा, पीड़ा से भरा हुआ होगा, तभी प्रभु तक पहुंच पाएगा, अन्यथा प्रभु तक पहुंच नहीं पाएगा। इसी भावना से देखिए ओतप्रोत होकर कबीर कह रहे हैं, जैसे माया मन रमे यो राम रमे। हे मनुष्य, हे मन, हे जीव, जैसे तेरा मन माया में रमता है, इस सांसारिक जगत में रमता है, वैसे तुम इसको राम में रमाने का प्रयत्न करो। जिस तरह से माया में अपने मन को रमाए बैठे हो, यदि उस तरह से राम में इसे रमाओगे, राम में समर्पित करोगे, तो तारा मंडल बेदी के, तो इस ब्रह्मांड को बेद के जहाँ के सो चाहे, जहाँ से यह आत्मा आई है वहाँ यह आत्मा वापस चली जाएगी, तुम्हें मोक्ष मिल जाएगा और तुम्हारा जन्म और मरण के बंधन से जो है वो तुम्हें मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन यदि तुम इस भवसागर में डूबे रहे, इस माया में ही डूबे रहे, तो फिर तुम्हें कभी मुक्ति मिलना संभव नहीं है। तो इस प्रकार कबीर जो है वो अलग-अलग दृष्टांतों से हमें प्रभु के सुमिरन के बारे में जो है वो बता रहे हैं। अगले वीडियो में हम जो है वो इसी सुमिरन के अंग को आगे बढ़ाएंगे। धन्यवाद।